नमस्कार, मैं हूँ Acharaya Pankit Goyal और एक बार फिर हम सभी लोग कुछ नया सीखने जा रहे हैं हमारी वास्तुशास्त्र की इस जर्नी में। आप सभी लोगों ने बहुत सारी प्रतिक्रियाएँ दी जब से हमने अपनी नई वीडियो फॉर्मेट यानी कि नए तरीके से वीडियो आप सभी के सामने लेकर आने लगे। आप सभी लोगों ने यह कहा कि स्पीड थोड़ी सी अनयूजुअल है, जैसा आप लोग मुझे जानते हो वैसी नहीं है, स्पीड थोड़ी सी तेज है और इन्हीं बातों को सर आंखों पर रखते हुए हम अपने ही आपे में वापस आते हुए शुरुआत करते हैं हमारी नई वीडियोस की। कुछ लोगों को जिनको ये स्पीड स्लो लगती है, यूट्यूब में ऐसे फीचर्स भी होते हैं कि आप उनको बढ़ा सकते हो, लेकिन आप ही लोगों के कहने पे उसको तेज किया गया था। अब आप ही लोगों के कहने पे मैं फिर से आराम से समझाने की कोशिश करूँगा ताकि आप, मैं, हम सभी लोग कहीं पर भटक ना जाएँ और कोई ऐसी बात ना हो जो तेजी के कारण आप सभी लोगों से पीछे छूट जाए। तो सबसे पहली शुरुआत है, सबसे पहली बात हम करते हैं आज नंबर्स के बारे में। क्यों जरूरी होते हैं नंबर्स, या प्लैनेट कॉम्बिनेशंस, या एस्ट्रोलॉजी, या ज्योतिष, या न्यूमरोलॉजी, या वास्तु, इन सभी का अपना अपना रोल क्या है? और आप सभी लोगों को ये नंबर के हिसाब से अगर आपका कोई निर्धारित अंक या नंबर है तो कौन सा घर आपको लेना चाहिए, कौन सा घर नहीं लेना चाहिए, और घर का जो नंबर है वो किस तरीके से आपको प्रभाव देता है, इसके ऊपर हम पूरी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, समझने वाले हैं, सीखने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज क्या है इस पूरी जर्नी के अंदर, सबसे इंपॉर्टेंट मानता हूँ मैं ज्योतिष को। ज्योतिष आपको यह बताती है कि आपको कौन से रास्ते पर जाना है, कब कौन सा इवेंट होना है, ज्यादा होना है, बुरा होना है, पैसा आएगा कि नहीं आएगा, व्यक्ति कौन सा कर्म करेगा। लेकिन उस फल के जो लाभ देने का काम होता है वो काम होता है वास्तु शास्त्र का, जैसा आप और मैं हम सभी लोग जानते ही हैं। और उसके बाद जो सबसे मुख्य भूमिका निभाता है वो निभाता है इन दोनों का कॉम्बिनेशन, जिसको हम कहते हैं एस्ट्रो वास्तु या ज्योतिष वास्तु। नंबर्स क्या रोल प्ले करते हैं? जैसे मान लीजिए मेरी डेट ऑफ बर्थ है इक्कीस एक उन्नीस सौ तिरानवे, twenty one one nineteen ninety three, तो इसका जो योग बनता है वो बनता है 21 यानी 3 और इक्कीस एक उन्नीस सौ तिरानवे, जब आप इसको जोड़ लोगे तो टोटल बनेगा 8। तो मैं एक ऐसा व्यक्ति हुआ जिसके दो नंबर्स निकलते हैं, जिसको भाग्यांक और मूलांक बोलते हैं, 3 और 8, जिसको इनिशिएटर, सस्टेनर, ड्राइवर, कंडक्टर अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। इसका मतलब क्या है? क्या मैं सिर्फ 3 नंबर वाले लोगों जैसा प्रयोग करूँगा या वैसा बन जाऊँगा या मेरी बुद्धि हमेशा वैसी होगी? मेरा ऐसा मानना नहीं है। मेरा मानना है कि इसको एस्ट्रो से जोड़ना चाहिए, इसको वास्तु से जोड़ना चाहिए, तब जाकर आपको किसी एक तरीके के परिणाम जीवन में देखने को मिल सकते हैं। समस्या क्या होती है जब लोग ये कहते हैं कि 3 नंबर वाले सारे लोग एक जैसे होते हैं? बिल्कुल भी कोई भी व्यक्ति सिर्फ नंबर के आधार पर एक जैसा नहीं हो सकता। तो हम बात करने वाले हैं आज एक नंबर की, यानी कि जो भी व्यक्ति किसी भी महीने की 1 तारीख को, 10 तारीख को, 19 तारीख को या 28 तारीख को पैदा हुआ, ये सभी लोगों का जो योग बनेगा वो एक बनेगा। या कोई भी व्यक्ति ऐसी तारीख को पैदा हुआ जिसका total M M D D Y Y यानी कि मंथ, डेट और ईयर्स को टोटल करने पर एक आता हो, तब वह व्यक्ति एक नंबर का कंसीडर किया जा सकता है या माना जा सकता है। एक नंबर यानी नंबर वन। अब ये नंबर वन किस चीज को निर्धारित करता है? अगर हम एस्ट्रोलॉजी को देखें तो यह निर्धारित करता है आपकी पूर्व दिशा को, यानी कि सूर्य ग्रह को। अब अगर आपका घर एक नंबर का है, मतलब आपके घर का योग एक नंबर पे आता है, जैसे किसी का घर का नंबर है बी वन, तो इसको क्या कहेंगे? वन नंबर नहीं कहेंगे, यहां पर आपको बी की वैल्यू भी ऐड करनी होती है। लेकिन यहां पर वन के भी एट्रीब्यूट आपको देखने को मिलेंगे। अगर बी ब्लॉक में हजारों मकान हैं तो आप वन को कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका नंबर ऐसा चलता है A one, B one, C one, D one, तो आपको बी को, ए को, इनको भी कंसीडर करना होता है और इसकी अपने आप में एक संख्या होती है। अभी के लिए हम इस बात को समझते हैं कि आपका जो नंबर है घर का वो कोई भी एक्स वाई जेड हो सकता है। मान लीजिए आप ये कहते हो कि मेरा नंबर है घर का फलाने फलाने घर के, जैसे नोएडा सेक्टर 44 में, नोएडा सेक्टर 17 में, नोएडा सेक्टर 63 में मैं F block, A block, B block के 21 नंबर मकान में रहता हूं, तो आपका मकान संख्या हो जाएगी तीन। हालांकि इसको पूरा जोड़ना जरूरी है, लेकिन फिर भी मेजर संख्या पे फोकस करना जरूरी है। जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस बात को फिर से समझिएगा, पूरा टोटल जरूरी है, लेकिन फिर भी जो मेजर संख्या है आपके घर की वो सही होनी जरूरी है। अब जिनके भी घर की संख्या एक है, जैसे A one, B one, C one, D one, या किसी फ्लैट में अगर आप रहते हो, फर्स्ट फ्लोर पे रहते हो और पहला मकान आपका है, सेकंड फ्लोर पे पहला मकान आपका, कोई कहता है 201 नंबर, 301 नंबर, 401 नंबर, उस पर्टिकुलर फ्लैट में आपका एक नंबर है तो भी वो एक नंबर मकान माना जाएगा। हालांकि यहां पर दोनों को योग करना भी जरूरी होगा। जैसे मैंने बताया इनिशिएटर और सस्टेनर, वैसे ही आपके मकान के इनिशिएटर और सस्टेनर निकल जाते हैं। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए आपका मकान है किसी बिल्डिंग के चौथे माले के दूसरे नंबर पर, तो आप क्या कहोगे, मेरा मकान उस बिल्डिंग के ए ब्लॉक 402 नंबर है। तो आप 402 का योग भी करोगे यानी कि 6, और जो 2 निकल कर आया क्योंकि दूसरा मकान है वो भी आपके ऊपर सिद्ध होता हुआ दिखाई देगा या लाभकारी होता हुआ दिखाई देगा। करना क्या है, अगर आपका नंबर एक है जिस तारीख को आप पैदा हुए, तो आपके घर की संख्या भी एक होना लाभकारी रह सकता है। मतलब अगर एक नहीं है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि बुरा है। बहुत सारे लोगों को मैं कहते हुए सुनता हूं कि आठ नंबर बुरा है, सात नंबर बुरा है, छह नंबर बुरा है, या पांच वालों को छह नहीं लेना चाहिए, या पांच वालों को एक नहीं लेना चाहिए। ये सब बातों से मैं बिल्कुल परे हूं। मैं आप सभी लोगों को सिर्फ इतनी सी बात कहता हूं कि अगर आपका जन्म किसी भी महीने की एक तारीख, दस तारीख, उन्नीस तारीख या अट्ठाईस तारीख को हुआ है, तो कोशिश ये कीजिए कि अगर आपका मकान एक नंबर है तो वो बहुत लाभकारी सिद्ध हो सकता है। अब आप सभी लोग बोलेंगे कि नहीं भाई साहब हमारा तो नहीं है, अब हम क्या करें, आपने बोला कि बुरा कुछ नहीं है तो इसको और अच्छा कैसे बनाएं।
वास्तु अगर आपने कर रखा है, जो मेरा फ्री वास्तु कोर्स है, बेसिक कोर्स है, अगर आपने वो कर रखा है, आपको पता है कि आपकी टॉयलेट, आपकी किचन, आपके कलर्स सब सही हैं या सब गलत हैं, आपने उनका ट्रीटमेंट भी कर रखा है, उपाय भी कर रखे हैं, नहीं कर रखे तो जरूर अभी जाकर आप फ्री वास्तु कोर्स को ज्वाइन कीजिए और उसको सीख लीजिए। उसी के साथ साथ में अगर आप ये कहते हैं कि अब हमारा एक नंबर नहीं है तो मुझे क्या उपाय करना है, या चलो मान लीजिए, मान लेते हैं कि मेरा घर भी एक नंबर का है तो मुझे और क्या उपाय करना है, किसी भी तरीके से आप अपने घर का जो नंबर है बाहर एक किसी तरीके से लगा लगा दीजिए। जैसे आपने अपने गेट पे लगा दिया, आपने किसी आसपास की दीवार पे लगा दिया, जिससे कोई देखने वाले को ये फोकस आए कि उनके घर के बाहर एक नंबर लिखा हुआ है। कई बार हम नहीं बोलते कि जी मेरे घर के बाहर एक पेड़ है, मेरे घर के बाहर एक गाड़ी खड़ी रहती है, मेरे घर के बाहर कोई व्यक्ति खड़ा रहता है, मेरे घर के बाहर कोई धोबी बैठा है, मेरे घर के बाहर कोई एक्स वाई जेड चीज है। ये सब चीजें आपके सबकॉन्शियस को निर्धारित करने लगती हैं। वैसे ही आपने क्या करना है, अपने घर के बाहर एक नंबर को लगा देना है। और क्या कर सकते हैं, आप अपने इसी घर के बाहर सूरज की तस्वीर भी लगा सकते हैं, सूर्य की तस्वीर भी लगा सकते हैं, और साथ-साथ में आप सूर्य का मंत्र भी लगा सकते हैं। स्वास्तिक तो लगाना कामयाब होता ही है, अच्छा होता ही है, लेकिन अगर आप सूर्य का मंत्र लगा देते हैं तो आप अपनी एनर्जी से अपने गेट की पावर को बढ़ा रहे हैं, जो आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध हो सकती है। इसी के साथ साथ में कुछ स्प्रेज भी आते हैं। अगर आप यहां पर रजस का स्प्रे इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि राजसिक जगह हो गई, तो आपके लिए काफी लाभकारी सिद्ध हो सकता है। मैं स्प्रेज पे डायरेक्टली इसलिए अभी नहीं जाऊंगा क्योंकि वहां पर हो सकता है आपका कुछ ना कुछ खर्चा हो जाए, लेकिन फिर भी आप सूर्य मंत्र किसी भी तरीके से निकालकर या सूर्यदेव की पिक किसी भी तरीके से निकालकर, गूगल से निकालकर आप वहां पर लगा सकते हो। एक नंबर आप वहां पर लगा सकते हो। कुछ बातों का जरूर ध्यान दें। अगर आपका नंबर एक है तो आपका जो गेट है घर का वो डार्क नहीं होना चाहिए, क्योंकि सूरज क्या है, उगता हुआ सूरज रोशनी को प्रदान करता है, तो डार्क बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आप कोशिश करें कि पूर्वमुखी घर अगर आपको मिले तो बहुत ज्यादा लाभकारी रहेगा। जिनका भी नंबर एक है, ईस्ट फेसिंग घर इनके लिए ज्यादा लाभकारी रह सकता है, सिद्ध हो सकता है। तो इन छोटी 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 चीजों का जरूर ध्यान दें। साथ साथ में जिनका घर ईस्ट फेसिंग है, नंबर एक है, वो घर के बाहर गंदगी तो बिल्कुल भी ना रखें, ज्यादातर लोग कोई भी ना रखें, लेकिन आप लोग बिल्कुल ध्यान दें कि गंदगी बिल्कुल ना हो, किसी भी तरीके से बाहर लाल रंग का कुछ ना पड़ा हो, हरे रंग का आप वहां पर रख सकते हैं, ऑरेंज रख सकते हैं, येलो कलर का आप पायदान रख सकते हैं। शूज की मात्रा बहुत ज्यादा ना हो, गंदगी ना हो, और लोहा बहुत ज्यादा मात्रा में आपके घर के बाहर अगर ईस्ट फेसिंग है और अगर आपका नंबर एक है तो घर के बाहर ना पड़ा हो। इन चीजों का आपको जरूर ध्यान देना चाहिए। मैं फिर से नटशेल में एक बार क्रक्स में आपको सब सारी चीजें बता देता हूं। अगर आपका जन्म एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस तारीख को हुआ है तो आपके लिए शुभ है पूर्वमुखी मकान यानी कि ईस्ट फेसिंग होम, और आपके लिए शुभ है कि आप उस घर के बाहर एक नंबर लिख के लगाएं, सूर्य का मंत्र लिख के लगाएं या सूर्यदेव की पिक लगाएं। इससे आपको अत्यंत लाभ मिल सकते हैं और आपका जीवन सफल, सुखी और समृद्ध हो सकता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। क्या सीखने को मिला जरूर लिखिएगा ताकि मैं आप सभी तक और अपनी बातें पहुंचा सकूं, समझा सकूं, आपके जीवन को और समृद्ध बनाने में कुछ काम आ सकूं। आपका धन्यवाद, आभार, खूब सारा प्यार।